I welcome you all on my channel. I am Dr. Rashmi Singh and I am here to present a new topic, Authentic Learning. Okay? सभी को मेरा, मेरा नमस्कार और आज हम एक बिल्कुल नए विषय पर बात कर रहे हैं। नया इसलिए कि इस पर ज़्यादा बातचीत नहीं की गई है और इसका टॉपिक है Authentic Learning. ओके, एक बात और बताने से पहले, शुरू करने से पहले Authentic Learning का, कि ये एमए का टॉप, एमए के सिलेबस में नहीं है, एमएड के सिलेबस में नहीं है, इवन आपके नेट के सिलेबस में भी नहीं है Education में। लेकिन फिर भी मैंने इसको पढ़ा, जाना और तो मुझे लगा कि मुझे आपके संग शेयर करना चाहिए, इसलिए मैंने इस टॉपिक को चुना है। हम्म, तो क्या है Authentic Learning, इस पर बातचीत हो रही है तो हो सकता है कि इन फ्यूचर या वेरी सून आपके सिलेबस में आ जाए या इस पर कोई सवाल बन जाए या एटलीस्ट आपको पता तो होना ही चाहिए। हम्म, तो जब हम Authentic Learning की बात करते हैं तो सबसे पहली बात कि क्या ये एकदम रीसेंट कंसेप्ट है, क्या ये अभी कहीं से इसका प्रादुर्भाव हुआ है या कहीं पहले कहीं इसकी बात होती रही है। जब हम इसके, अ, इतिहास में जाते हैं, हिस्ट्री ऑफ ऑथेंटिसिटी की बात करते हैं कि कब कहाँ ऑथेंटिसिटी की पहले बात हुई, तो as early as in sixteen century, यानी कि सोलहवीं शताब्दी जितनी पुरानी बात है ये, जब सोलहवीं शताब्दी के समय भी इसकी बात की गई थी, किसने की थी? When Descartes proposed the idea of authenticity. जब डेकार्टे ने, ये एक फिलोसोफर हुए हैं, उन्होंने ऑथेंटिसिटी के आइडिया को प्रपोज किया, लाए सबके सामने। क्या बोला इन्होंने? As following a moral inner voice. ये कह रहे हैं कि जो ऑथेंटिसिटी है वो हमारी एक मॉरल इनर वॉइस है, है ना, मतलब सेल्फ आदमी के अंदर है। In contrast with the previous idea that an individual's morality was developed through their social status. यानी इससे पहले क्या बात की जाती रही है कि एक जो इंडिविजुअल है, कोई भी व्यक्ति है, उसकी जो मोरालिटी है, नैतिकता है, वो उसके सोशल स्टेटस या सामाजिक स्टेटस से विकसित होती है या उससे, अ, समकक्ष होती है। इसके उलट, इसके विपरीत डेकार्टे ने कहा कि नहीं, ऑथेंटिसिटी जो है वो हमारी मॉरल इनर वॉइस होती है। ओके, ये एक कहीं बहुत पुरानी सबसे पहली बार ऑथेंटिसिटी की बात आती है लिटरेचर में। हम्म, फिर और कौन-कौन लोग हुए हैं जिन्होंने इसको सपोर्ट किया या इसके बारे में कुछ कहा है? रूसो, रूसो का नाम हम सभी लोग जानते हैं, नेचुरलिज्म के प्रतिपादक हैं रूसो, और इमील इनकी बहुत फेमस किताब है बैक टू नेचर। ये कह रहे हैं कि after years Rousseau further supported Descartes idea, यानी कि रूसो ने डेकार्टे के आइडिया को सपोर्ट किया और इलेबोरेट किया और उसको विस्तारित किया। ये कह रहे हैं कि moral sense and authenticity should be regarded as a voice of nature within our own selves, है ना।
कि जो मॉरल सेंस है या नैतिकता का सेंस है या जो ऑथेंटिसिटी है, वो कहीं हमारे अंदर ही है, निहित, है ना? ये भी अंदर बोल रहे थे, इन्होंने भी थोड़ा सा और उसको एलिबोरेट कर दिया। और कौन है जो इसकी बात किया है कभी पहले? Measures of existence as argued by Herder यानी कि डेकार्टे हो गए, रूसो हो गए, हर्डर हो गए। ये तीन लोग हैं जो ऑथेंटिसिटी की बात पहले कर चुके हैं। Shall be taken based on creativity authenticity and originality ये कह रहे हैं कि हमारा जो ऑथेंटिसिटी का कंसेप्ट है वो क्रिएटिविटी मतलब ऑथेंटिसिटी क्रिएटिविटी और ओरिजिनलिटी पर बेस्ड होता है। क्या? मेजर्स ऑफ़ एग्जिस्टेंस यानी हमारा अस्तित्व। तो इतनी बार इतने लोगों के द्वारा इस शब्द के बारे में, इस कंसेप्ट के बारे में बात की गई। अब नया आ जाते हैं कंसेप्ट जहाँ पर ये आया है लिटरेचर में, जहाँ पर इसकी बात हो रही है। तो अगर हम इसकी प्रस्तावित भूमिका रखना चाहें, इंट्रोडक्शन देना चाहें Authentic Learning का, तो क्या होगा? ये बड़ा अच्छा लगा मुझे तो मैंने इसको लिखा है Education is what survives when what has been learned has been forgotten. कितनी अच्छी बात है कि पढ़ा हुआ हम भूल जाते हैं तो जो हमारे अंदर रह जाता है वो शिक्षा है। रटंत विद्या घटंत बुद्धि वाली बात है, मतलब कि रट के जो हमने वो पा लिया और एग्ज़ाम में लिखा है वो शिक्षा नहीं है। शिक्षा कोई बहुत बड़ा कंसेप्ट है, है ना? Education is what survives when what has been learned has been forgotten. ये कब किसमें कहा गया है? New method and new aims in teaching 1964 में कहा गया कि शिक्षा वो है। फिर क्या है? Any learning experience should aim to instil authenticity into every task, lesson and unit to ensure that students are able to develop problem solving skills and confidence in their own learning abilities. देखिए ये as recent as 2000 है। गिबने एंड क्रेन 2000 में कह रहे हैं कि कोई भी हमको लर्निंग एक्सपीरियंस अपने स्टूडेंट को प्रोवाइड करना है तो वो ऐसा होना चाहिए कि वो उसमें ऑथेंटिसिटी को इंस्टिल कर सके। और ये नहीं कि एक बार, एवरी टास्क, प्रत्येक जो आप उसको टास्क दें, जो लेसन पढ़ाएँ, जो यूनिट हो, वो इस तरह से हो कि स्टूडेंट जो हैं, जो छात्र हैं, जो अधिगम करता है, जो लर्नर है, वो क्या सीख जाए या क्या विकसित हो जाए उसके अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, यानी कि हम ये सीख जाएँ कि प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, तो सारी बात वहीं खत्म हो जाएगी, अब एकदम रामबाण मिल जाएगा हमको। And confidence in their own learning abilities, और जो हमारी योग्यता है, जो हमारी अंदर क्षमता है, उसमें हमको कॉन्फिडेंस आ जाए, तो बहुत बड़ी बात है, ये तो सारा एकदम हमको मिल गया है ना। फिर अब इसको आप जरा IT से जोड़ लीजिए, आईसीटी से जोड़ लीजिए, इंटरनेट फैसिलिटी से जोड़ लीजिए, तो क्या कह रहे हैं कि the internet and a variety of emerging communication, visualization and simulation technologies now make it possible to offer students authentic learning experiences ranging from experimentation to real world problem solving.
मतलब कि जो इंटरनेट है और जो इतना इमर्जिंग कम्युनिकेशन है, जो हमको इतना संचार का साधन मिल गया है, विजुअलाइजेशन, विजुअल इफेक्ट्स हमको मिल जाते हैं, थ्री डी है, ये है, वो है, और सिमुलेशन टेक्नोलॉजीज है ना, जो रोल प्लेइंग की बात होती है, जो सिमुलेशन टेक्नोलॉजी की बात की होती है, उसने ये संभव कर दिया है कि हम छात्र को Authentic Learning एक्सपीरियंसेस प्रोवाइड कर सकें, है ना। जो कहाँ से कहाँ तक रेंज, उसकी इतनी बड़ी रेंज है, एक्सपेरिमेंटेशन जहाँ पे आप छात्र को प्रयोग करना सिखाते हैं से लेकर रियल वर्ल्ड की प्रॉब्लम को अगर वो सॉल्व कर सके तो यही Authentic Learning है। यानी कि Authentic Learning हम, हम अभी इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, लेकिन अब आपको समझ में आ गया होगा कि Authentic Learning क्या है, रियल वर्ल्ड की प्रॉब्लम सॉल्विंग की स्किल है। यानी कि ऐसी हमको लर्निंग एबिलिटी मिल जाए कि हम वास्तविक जीवन की अपनी समस्याओं का समाधान कर सकें। हम्म, फिर ये देखिए, ये बहुत बढ़िया बात, डेवलपमेंटल साइकोलॉजिस्ट जीरोम ब्रूनर, हम लोग ब्रूनर को पहले भी पढ़ चुके हैं, ब्रूनर के बारे में हम जानते हैं, रिमाइंड्स अस, उन्होंने हमको याद दिलाया था, क्या याद दिलाया था, that there is a tremendous difference, यानी कि बहुत बड़ा अंतर होता है किसमें, between learning about physics and learning to be a physicist, यानी कि भौतिकी के बारे में पढ़ना और भौतिकविद बनना, भौतिकविद बनना सीख जाना, ये दोनों में ही बहुत बड़ा अंतर होता है। तो हम जनरली ट्रेडिशनली अपनी क्लासरूम्स में हम फिजिसिस्ट बनना नहीं सीखते हैं, बस हम फिजिक्स के बारे में थोड़ा सीख लेते हैं। देखिए, आप एमएससी फिजिक्स हो जाइए, लेकिन आपके घर में कुछ खराब हो जाएगा या आप, है ना, तो आप बुलाते हैं ना फिजिशियन, सॉरी मतलब इलेक्ट्रिशियन को, हम्म, या आप नहीं कर पाएँगे उसको ठीक, जनरली नहीं कर पाते हैं लोग, इक्का दुक्का होंगे जिन्होंने उसको प्रैक्टिकली उस तरह से एप्लीकेशन उसका सीखा होगा। तो हम केवल थियरी पढ़ते हैं उसकी और उसके न्यूमेरिकल लगा सकते हैं हद से हद, या एक्सपेरिमेंट जो हमको लैब में कराया जाता है, लैब में एक्सपेरिमेंटल सेटिंग में वो कर सकते हैं। रियल वर्ल्ड की सेटिंग का हमको कोई सवाल नहीं आता है। जबकि वो आदमी जिसको हम इलेक्ट्रिशियन, जिसको हम बुला कर लाए और जिसको हम पैसा पे करते हैं उसके लिए, वो उसकी पढ़ाई पूछिए तो I don't know कि वो ग्रेजुएट भी होगा कि नहीं, है ना। तो क्यों ये अंतर है कि जब आप फिजिक्स से एमएससी हैं, किसी भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट, किसी भी पर्टिकुलर डिसिप्लिन से पीजी डिग्री आपके पास है, पोस्ट ग्रेजुएट है, आप मास्टर्स हैं उसमें, लेकिन हमको उसकी प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन नहीं पता होते हैं। तो यही जीरोम ब्रूनर हमको इतने साल पहले बता रहे हैं कि एक विशेष बहुत बड़ा अंतर होता है कोई चीज, कोई विषय पढ़ना और उस विषय का विषयविद बनना। हम्म, अच्छा, तो क्या, क्या ये अंतर है, कैसे पूरा होगा कि हम कनेक्शन स्थापित कर सकें। किसमें कनेक्शन? जो क्लासरूम टीचिंग लर्निंग है और जो रियल वर्ल्ड की प्रॉब्लम है, यानी कि रियल वर्ल्ड की प्रॉब्लम के सोल्यूशंस हमको क्लासरूम में आ, हमको ये सिखा दिया जाए कि हम कैसे कर पाएँगे, है ना। तो क्या कह रहे हैं कि connection building will require new forms of Authentic Learning that cut across disciplines and bring students into meaningful contact with the future employers, customers.
Clients and colleagues who will have the greatest stake in their success. समझ में आई बात कि जो कनेक्शन बिल्डिंग है, जो हमको कनेक्शन स्थापित करने हैं, वो क्या करेंगे, new forms of Authentic Learning उनके लिए चाहिए, हमको आनी चाहिए Authentic Learning नए तरीके की, जो क्या हो कट अक्रॉस डिसिप्लिन, यानी कि आप तो जान ही रहे हैं कि अब मल्टी डिसिप्लिनरी का जमाना है, है ना। अब ये नहीं है वाटर टाइट कंपार्टमेंट्स नहीं है कि हिंदी वाले को सिर्फ हिंदी आए, इंग्लिश वाले को इंग्लिश आए सिर्फ, हम्म, केमिस्ट्री को सिर्फ केमिस्ट्री, फिजिक्स को सिर्फ फिजिक्स, बल्कि हमको डिसिप्लिन्स के अक्रॉस पढ़ना है, कई ऐसे विषय पढ़ने। इसीलिए सीबीसीएस सिस्टम आया कि आप चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम, यानी कि आप चुन लें आपको क्या चुनना है। इसीलिए वो कह रहे हैं कि क्रेडिट आप पाँच क्रेडिट दस क्रेडिट कहीं से भी ले लीजिए, किसी भी डिसिप्लिन से ले लीजिए। जितना ज्यादा आप एक क्रॉस डिसिप्लिन गति करेंगे उतना ही बेहतर होगा, है ना। And bring students into meaningful contact, यानी कि हमको जो कॉन्टैक्ट हो, जो लर्निंग एक्सपीरियंस हमको मिले वो मीनिंगफुल हो, मतलब अर्थपूर्ण हो, with the future employers, customers, clients and colleagues who will have the greatest stake in their success. यानी कि आपकी आ, सफलता में जिनका सबसे महत्वपूर्ण योगदान है उनसे आपका मीनिंगफुल कॉन्टैक्ट हो सके, और यही Authentic Learning है जिसमें कि हमको कट अक्रॉस डिसिप्लिन्स जाना है, जिसमें कि हमको real world problem solving skills सीखनी है। हम्म, अच्छा, अब आइए Authentic Learning पे। क्या है Authentic Learning? Authentic Learning typically focuses on real world complex problems and their solutions. सीधी बात एक लाइन में कि किस पर निर्भर करती है, सबसे ज्यादा फोकस करती है कि हमको रियल वर्ल्ड यानी वास्तविक संसार में क्या चल रहा है, उसकी जटिलतम समस्याएँ क्या हैं, उनके समाधान क्या हैं, यूजिंग रोल प्लेइंग एक्सरसाइजेस। मतलब आप उस रोल में चले जाइए कि अगर हम टीचर हैं आप और आपकी क्लास में मिस्चीवियस बच्चे हैं या वो एब्सेंटीज हैं या वो जुवेनाइल डेलिनक्वेंट हैं या कुछ भी उनके संग प्रॉब्लम है, तो आप कैसे डील करेंगे। थ्योरी में तो जैसे आपसे सवाल पूछा जाए, आता है टीचिंग एप्टीट्यूड का सवाल कि आपकी कक्षा में इस तरीके का बच्चा है तो आप क्या करेंगे ना, तो चार ऑप्शन दे देता है आपको कि आप उसको क्लास से बाहर निकाल देंगे, कि आप उसको इंसल्ट कर देंगे सबके सामने, कि आप उसकी को डिग्रेड कर देंगे, या आप उसको समझाएँगे ऐसा वैसा। तो सभी को पता है कि हम भले करें एक्चुअली जो भी, लेकिन हम टिक तो उसी पर लगाएँगे ना कि हम उसको समझाएँगे। तो थ्योरी की बात नहीं हो रही है, प्रैक्टिकली अगर आप वैसे किसी स्टूडेंट के संग डील करते हैं तो आप क्या करेंगे, तो ये Authentic Learning है, यानी कि हमको सीखना है, एक्चुअली रोल प्ले में जाना है। प्रॉब्लम बेस्ड एक्टिविटीज है ना, समस्या पर आधारित हमको क्रियाएँ कराई जाएँ। Case studies and participation in virtual communities of practice. देखिए जब Authentic Learning की बात हो रही है तो हम इसको कहीं ना कहीं आईसीटी से भी जोड़ रहे हैं कि हमको ये आईसीटी ने, ये डिफरेंट टूल्स ने, डिफरेंट इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज ने ये आ, अपॉर्चुनिटीज दी हैं कि हम इसको और बेहतर कर पा रहे हैं, है ना। फिर क्या है, going beyond content, Authentic Learning intentionally brings into play multiple disciplines, multiple perspectives, ways of working, habits of mind and community, है ना। यानी कि हमको बहुत सारे डिसिप्लिन के अक्रॉस चलना है, बहुत सारे परिप्रेक्ष्य से देखना है, बहुत सारे करने के तरीके सीखने हैं, habits of mind and community. Okay, then Students immersed in Authentic Learning activities cultivate the kinds of portable skills that newcomers to any discipline have the most difficulty acquiring on their own. ये कह रहे हैं कि अगर आपको बच्चे को, स्टूडेंट को, छात्र को Authentic Learning activities में इन्वॉल्व करना है, इमर्स करना है, डुबो देना है उसमें, तो हमको क्या करना होगा, पोर्टेबल स्किल्स उसके अंदर कल्टीवेट करनी होगी, उत्पादित करनी होगी, प्रतिपादित करनी होगी। That newcomers to any discipline, यानी कि अगर हम किसी डिसिप्लिन के लिए न्यू कमर है, नया नया हमको वो विषय लगता है, नए नए हम उस विषय में एंटर किए हैं, तो have the most difficulty acquiring on their own, यानी कि उसको अपना बनाने के लिए जो सबसे ज्यादा मुश्किलात हमको जहाँ पे आती है वो क्या क्या है, judgement to distinguish reliable from unreliable information, यानी कि हम ये निर्णय कर सकें कि क्या विश्वसनीय है और क्या अविश्वसनीय है, क्या सूचना, ठीक है, यानी कि विश्वसनीय सूचना से अविश्वसनीय सूचना में क्या हम विभेद करने का निर्णय है हमारे पास, क्या हम सही निर्णय कर पाते हैं। The patience to follow longer argument, है ना, हम लोग क्या करते हैं जनरली कंक्लूजन पे जंप कर देते हैं ना। जब हमको साइंस टीचिंग पढ़ाया जाता है तो हमको ये बताया जाता है कि साइंस टीचिंग के कुछ जो खास बातें हैं वो क्या है, डिलेड आर्ग्यूमेंट या डिलेड जजमेंट, यानी कि हमको तुरंत निर्णय पर नहीं पहुँचना है, हमको डिले करना है उसको, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हम डिले करेंगे उतनी ज़्यादा पर्सपेक्टिव से, उतने ज़्यादा आस्पेक्ट हम उसको देखेंगे और हम सही निर्णय पर पहुंचेंगे। इसीलिए हमें ये धीरज होना चाहिए लॉन्गर आर्ग्यूमेंट्स को फॉलो करने का। क्या है, synthetic ability to recognise relevant patterns in unfamiliar context, यानी कि वो संदर्भ जिनको हम जानते नहीं है, जिनसे हम परिचित नहीं है, जो अनफेमिलियर है हमारे लिए, उसमें हम रेलेवेंट पैटर्न्स को रिकॉग्नाइज कर पाए। देखिए कितनी बड़ी बात है, इसको क्या बोलते हैं, सिंथेटिक एबिलिटी। तो ये सीख जाए बच्चा। फिर the flexibility to work across disciplinary and cultural boundaries to generate innovative solutions, यानी कि जब जब वो कह रहे हैं कि हमको कट अक्रॉस डिसिप्लिन होना है, मल्टीपल डिसिप्लिन के तहत देखना है, मल्टीपल पर्सपेक्टिव से देखना है, तब तब वो क्या चाहते हैं कि हम अपनी रिजिडिटी छोड़ दें। रिजिडिटी छोड़ देंगे, फ्लेक्सिबल हो जाएँगे तो हम ये सब काम कर पाएँगे और इनोवेटिव सॉल्यूशंस तक पहुँच पाएँगे। हम्म, अच्छा, जो सबसे खास बात है मास्टरी सॉरी Authentic Learning की, वो कह रहा है डिज़ाइन एलिमेंट्स। डिज़ाइन एलिमेंट्स का मतलब कि आ, आ, कुछ जो ऐसे तत्व हैं जो इसका एकदम नमूना, डिज़ाइन को हिंदी में नमूना बोलते हैं ना, कि वो एकदम इसके नमूने के लिए ज़रूरी है। वो ऐसे दस एलिमेंट्स ढूंढ के लाए गए हैं कि अगर वो आएँगे तो हमारी Authentic Learning एकदम पक्की हो जाएगी। हम्म क्या सबसे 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 फोरमोस्ट क्या है? रियल वर्ल्ड रेलेवेंस, यानी कि किसी भी कीमत पे उसकी वास्तविक संसार से रेलेवेंस होना चाहिए, है ना। अगर वो इररेलेवेंट है तो हमारे किसी काम का नहीं है। तो authentic activities match the real world task of professionals in practice as nearly as possible, साधारण है ये। फिर इल डिफाइंड प्रॉब्लम, जो हमारी प्रॉब्लम हो वो इल डिफाइंड हो, मतलब ये नहीं हो कि एक्चुअली ये चीज़ है जिसका आपको सोल्यूशन चाहिए। जितनी ज़्यादा वो इल डिफाइंड होगी उतना ही ओपन एंडेड होगी, उतना ही हर आदमी उसमें अपना सेल्फ इन्वॉल्व करेगा, उतना ही वो मल्टीपल इंटरप्रिटेशंस हो सकते हैं उसके, है ना, और वो उसमें उतनी ज़्यादा इनोवेशन आ सकता है, है ना। Authentic activities are relatively undefined, वो रिलेटिवली अनडिफाइंड होते हैं and open to multiple interpretations, और इसके लिए खुला मंच प्रोवाइड करते हैं जिससे कि विभिन्न दृष्टिकोणों से विभिन्न प्रतिपादन उसके हो सकें। Requiring students to identify for themselves the task, यानी कि हम उनको नहीं बताएँगे कि ये सोल्यूशन है और आपको ये सोल्यूशन चाहिए, बल्कि वो अपने सोल्यूशंस तक खुद पहुंचे अपने इंटरप्रिटेशन के तहत। हम्म फिर सस्टेन्ड इन्वेस्टिगेशन, यानी कि here tasks to be investigated by students over a sustained period of time requiring significant investment of time and intellectual resources, यानी कि बस हमको घुस के निकल नहीं आना है, बल्कि हमको उसको डीपली इन्वॉल्व होना है। सस्टेन्ड पीरियड ऑफ टाइम, उसमें अपना टाइम खर्चा करना है, समय व्यतीत करना है। जैसे जैसे समय आप व्यतीत करेंगे वैसे वैसे आप कुछ और बेहतर, कुछ और यूनिक, कुछ और बढ़िया चीज निकाल के ला पाएँगे ना। एंड इंटेलेक्चुअल रिसोर्सेज, यानी कि हमको इंटेलेक्चुअल रिसोर्सेज और टाइम का इन्वेस्टमेंट दोनों को सिग्निफिकेंट रखना है, यानी कि अच्छा रखना है अमाउंट उसका। फिर multiple sources and perspectives, multiple sources and perspectives में क्या है कि हमको विभिन्न दृष्टिकोणों और परिप्रेक्ष्य से देखना है, है ना। Authentic activities provide the opportunity for students to examine the task from a variety of theoretical and practical perspectives using a variety of resources and require students to distinguish relevant from irrelevant information in the process. मतलब कि जब हम ऑथेंटिक एक्टिविटीज की बात करेंगे, जब हम ये चाहेंगे कि हम अपने स्टूडेंट्स को ऑथेंटिक एक्टिविटी प्रोवाइड कर पाएँ, तो हमको क्या करना होगा, to examine the task from a variety of theoretical and practical perspectives, यानी कि जो टास्क है उसकी हमको जाँच करनी होगी कितनी बहुत तरीके से, थियोरेटिकल, उसका सैद्धांतिक, उसका प्रायोगिक पक्ष देखना होगा, बहुत सारे रिसोर्सेज का यूज करना होगा and required students to distinguish, जिससे कि जो हमारा छात्र है वो विभेद कर पाए। अभी जो बात हुई थी रेलेवेंट और इररिलेवेंट इंफॉर्मेशन की। हम्म?
फिर कोलैबोरेशन यानी सहयोग बहुत ज़रूरी है। Authentic activities make collaboration integral to the task both within the course and in the real world यानी कि ऐसा नहीं हो सकता कि किसी समस्या को आई है तो आपने बिल्कुल झंडा गाड़ के चलेंगे कि बिल्कुल हम ही करेंगे उसको। नहीं, हमको कहीं ना कहीं दूसरे का सहयोग अपेक्षित होता है और उसको सीख करने से हम छोटे नहीं हो जाते हैं। हमको जहाँ जब जिसकी ज़रूरत हो उसका सहयोग करना चाहिए और सहयोग लेना भी चाहिए। तो ये दोनों ही कला हमको आनी चाहिए। तो ये भी Authentic Learning का एक महत्वपूर्ण डिज़ाइन एलिमेंट है। क्या? कोलैबोरेशन। फिर रिफ्लेक्शन या मेटाकॉग्निशन। मेटाकॉग्निशन की बात हम लोग कई बार कर चुके हैं। Metacognition means thinking about cognition, thinking about thinking. तो रिफ्लेक्शन यानी हमको रिफ्लेक्ट करना है, सोच विचार कर चलना है, बस ऐसे ही चल नहीं देना है। तो authentic activities enable learners to make choices and reflect on their learning both individually and as a team और कम्युनिटी। यानी कि ये जो एक्टिविटीज होती हैं वो लर्नर को इस योग्य बनाती हैं कि वो चुन सके और रिफ्लेक्ट कर सके, चिंतन कर सके, किस पर? अपने अधिगम पर। ऐसे नहीं कि इकलौते, बल्कि इकलौते रूप से भी, इंडिविजुअली भी, अलग-अलग भी और एज अ टीम मेंबर भी, दोनों तरीके से हमको रिफ्लेक्शन करने आना चाहिए। फिर इंटरडिसिप्लिनरी पर्सपेक्टिव यानी मल्टीडिसिप्लिनरी पर्सपेक्टिव तो है ही, इंटरडिसिप्लिनरी पर्सपेक्टिव भी क्या है? ये क्या कह रहा है कि authentic activities have consequences that extend beyond a particular discipline, encouraging students to adopt diverse roles and think in interdisciplinary terms. है ना, इसमें कोई विशेष समझाने की बात नहीं, मतलब कि वो सॉरी सॉरी हाँ, authentic activities have consequences that extend beyond a particular discipline, यानी कि एक डिसिप्लिन के बियॉन्ड इसके परिणाम जा सकते हैं, तो ये सीखना हो गया। फिर इंटीग्रेटेड असेसमेंट, यानी कि जो असेसमेंट होगा, जो आकलन होगा आपका, वो भी समेकित होगा। कैसे समेकित होगा? कि assessment is not merely summative in authentic activities but is woven seamlessly into the major task in a manner that reflects real world evaluation processes. Means अब uh, पहले ट्रेडिशनली समेटिव इवैल्यूएशन होते थे at the end of the semester, at the end of the year, सालाना एग्जाम जिसको बोला जाता था, और साल भर हमारा असेसमेंट होता ही नहीं था, उससे कोई मतलब ही नहीं था। लेकिन अब फॉर्मेटिव असेसमेंट की बात हो रही है, वो असेसमेंट जो सीमलेसली वोवन हो, जैसे पता ही नहीं चल रहा कि असेसमेंट है, पढ़ाया गया, पूछा गया, पढ़ाया गया, पूछा गया, लगातार उसमें इंटरवोवन है, इतना उसमें घुला मिला हुआ है, है ना, ताकि जो रियल वर्ल्ड इवेल्युएशन को भी रिफ्लेक्ट करता है। तो ये हमारा सिर्फ समेटिव नहीं हो सकता, बल्कि फॉर्मेटिव एंड समेटिव का कॉम्बिनेशन या इंटीग्रेशन होगा। ठीक, फिर पॉलिश्ड प्रोडक्ट्स। पॉलिश्ड प्रोडक्ट्स में क्या कह रहे हैं? Conclusions are not merely exercises or sub-steps in preparation for something else. Authentic activities culminate in the creation of a whole product valuable in its own right. यानी हमको बस ऐसे ही नहीं कि कुछ बस कर लेना है, है ना, बल्कि हमको एक्चुअली कुछ बनाना है, कुछ एक ऐसा जो संपूर्ण हो, जिसका मूल्य हो, जो मूल्यवान हो। हम्म, फिर multiple interpretations and outcomes. Rather than yielding a single correct answer obtained by the application of rules and procedures, authentic activities allow for diverse interpretations and competing solutions. यानी कि एक सिंगल करेक्ट आंसर के पर हमको नहीं जाना है। क्रिएटिविटी क्या कहती है कि इनोवेशन हो, मतलब डाइवर्स हो, डाइवर्सिफिकेशन हो, जितना ज्यादा डाइवर्सिफाई होगा उतना ज्यादा क्रिएटिव होगा। तो हमको डाइवर्स इंटरप्रिटेशंस पे जाना है, ना कि सिंगल करेक्ट आंसर पे। तो ये जो 10 बातचीत की गई वो डिजाइन एलिमेंट्स हैं जो कि एकदम जरूरी हैं और होने चाहिए Authentic Learning activity के लिए। हम्म, फिर है examples of Authentic Learning practices. अगर हम ये बात मान के चलें कि ठीक है हमको अपनी क्लास में Authentic Learning practices करानी है, बच्चों को ये एक्सपीरियंसेस प्रोवाइड करना है, तो उसके लिए क्या एग्जाम्पल हो सकता है कि Authentic Learning practices putting the focus back on the learner, यानी कि फिर से हमारा फोकस किस पे आ गया, लर्नर पे, लर्नर सेंटर्ड सब कुछ है। Sorry, in an effort to improve the way students absorb, retain and transfer knowledge, यानी कि एक तरीका हो सकता है सुधार का कि किस तरीके से जो छात्र है वो अवशोषित करता है, रिटेन करके रखता है अपने पास, रोक के रखता है, एंड ट्रांसफर, और ट्रांसफर कर देता है, स्थानांतरण कर देता है, किसका, ज्ञान का। हम्म, तो ये कुछ एग्जाम्पल्स इन्होंने बताए हैं, जैसे सॉरी नींद का समय हो गया, simulation based learning, student created media, inquiry based learning जिसको कि ओपन लर्निंग इनिशिएटिव पे कह रहे हैं, peer based evaluation, reflecting and documenting achievements. यानी कि ये कुछ एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, ये कुछ प्रैक्टिसेस हो सकती हैं Authentic Learning की। तो इसके हम डिटेलिंग में नहीं जा रहे हैं कि अगर हम Authentic Learning प्रैक्टिसेस आपके संग करना चाहें तो, है ना, peer based evaluation, reflection and documentation, inquiry based learning, ये सब रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम्स में आ, प्रॉब्लम के सोल्यूशन में आ जाएगा। फिर है इफेक्टिवनेस ऑफ Authentic Learning, या आप कहें कि क्या Authentic Learning इफेक्टिव है या किस सीमा तक इफेक्टिव है, कैसे इफेक्टिव है, क्यों इफेक्टिव है। तो Authentic Learning aligns with research into the way the human mind turns information into useful transferable knowledge. देखिए कहाँ कहाँ तक बात पहुँची हुई है, कहाँ कहाँ तक शोध हो रहे हैं कि किस तरीके से जो हमारा मस्तिष्क है वो कोई भी सूचना उसको मिलती है तो उसको यूजफुल यानी कि प्रभावी, उत-, अ, फायदेमंद, ट्रांसफरेबल नॉलेज उसको कैसे बनाता है ना, इसमें क्या कोई अलाइनमेंट है। Three principles illustrate the alignment between learning research and Authentic Learning. तीन सिद्धांत निकल कर आए जो ये अलाइनमेंट शो करते हैं। कौन कौन सा? लर्नर्स लुक फॉर कनेक्शंस, यानी कि जो सीखने वाला है, जो विद्यार्थी है, जो छात्र है आपका, वो ढूंढता है, चाहता है कि उसको कनेक्शंस मिले, क्योंकि जब उसको कनेक्शन मिलते हैं तो लर्निंग जो होती है वो परमानेंट होती है, मोर, अ, इंड्योरिंग होती है, मोर ग्रेविटेशनल होती है। हम्म, long lived attachments come with practice. अगर हम किसी चीज से लॉन्ग लिव्ड अटैचमेंट चाहते हैं, लंबा, है ना, तो हमको वो क्या करना है, प्रैक्टिस से आएगा, प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है।
New context need to be explored, यानी कि जो नए संदर्भ हैं उसको हमको क्या करना पड़ेगा, एक्सप्लोर करना पड़ेगा। तो ये सब बताता है कि Authentic Learning is effective या why Authentic Learning is, is effective. ये बड़ी खास बात मुझे लगी, तो मुझे लगा कि आपके संग बात की जानी चाहिए। Higher education should include conative domain. देखिए, अ, हम लोग बात कर रहे थे, अ, कितनी बार का बात कर चुके, कॉग्निटिव, इफेक्टिव, साइकोमोटर। कोई कोनेटिव डोमेन की बात नहीं कर रहा है। क्या है ये कोनेटिव डोमेन, कहाँ से आ गया? Higher education should include the conative domain. ये लोग कह रहे हैं जो Authentic Learning की बात करते हैं कि हमको कोनेटिव डोमेन को इंक्लूड करना चाहिए हायर एजुकेशन में, so that instructors that provide engaging activities supported by the proper scaffolding can help students develop expertise across all four domains of learning. यानी कि चारों जो आयाम है उस पर हमको एक्सपर्टीज लेना है। कॉग्निटिव हम जानते हैं capacity to think, solve problems and create, जो संज्ञानात्मक है। इफेक्टिव मतलब भाव से जुड़ा हुआ है, capacity to value, appreciate and care. Psychomotor हम जानते हैं मोटर बेस्ड है, capacity to move, perceive and apply physical skills. और conative most important, capacity to act, decide and commit, या आपकी will power. अगर will power ही नहीं होगी तो आप शुरू ही नहीं करेंगे, किताब खोलेंगे ही नहीं, वीडियो ऑन ही नहीं करेंगे, है ना। तो इच्छा शक्ति भी जरूरी है कॉग्निटिव, इफेक्टिव, साइकोमोटर के साथ, और इसको जरूर से हायर एजुकेशन में शामिल किया जाना चाहिए। अब देखिए कंक्लूडिंग स्टेज आगे बहुत कुछ इसमें और था बताने के लिए, लेकिन वो थोड़ा सा जनरल था और उसके बारे में कोई ऐसी नई बात नहीं थी जो आप ना जानते होते। ये जो अभी तक बात की गई वो मुझे नई लगी, तो मुझे लगा कि पता होनी चाहिए सबको कि Authentic Learning may be more important than ever in a rapidly changing world. वो कह रहे हैं कि अगर इतना तेजी से संसार बदलने वाला नहीं होता तो Authentic Learning इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती, वो और इंपॉर्टेंट होती जा रही है। क्यों? क्योंकि रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम सॉल्विंग कह रहे हैं ना, तो रियल वर्ल्ड ही हमारा बदल रहा है, प्रॉब्लम्स ही बदल रही हैं दिन प्रतिदिन, है ना। पहले था कि मास्क लगाएँ कि ना लगाएँ, फिर था मास्क लगाएँ, फिर था एन नाइन्टी फाइव लगा लें, अब कह रहे हैं दो लगा लें। तो प्रॉब्लम्स भी तो इतनी तेजी से बदल रही हैं, तो उनके सोल्यूशंस भी हमको तेजी से बदल, उनके निर्णय लेने की क्षमता, उनके सोल्यूशन का हल ढूँढने की क्षमता आनी चाहिए। Where the half life of information is short. देखिए ये बहुत मुझे बढ़िया लगा है, हाफ लाइफ ऑफ इंफॉर्मेशन। हम लोग हाफ लाइफ केमिस्ट्री में पढ़ते हैं ना कि जो सब्सटेंसेस होते हैं उनकी हाफ लाइफ होती है, अर्धायु। सूचना की भी अर्धायु है। Information of half life of half life क्या कहते हैं, वो क्षय हो रहा है। सूचना का भी तो क्षय है ना, डिग्रेडेशन है। It's short, बहुत तेजी से चेंज हो रही है, वो बेकार हो जा रही है। आज की सूचना कल बेकार है, कल की परसों बेकार है, या इवन, अ, अर्लियर वो बेकार हो जानी है। And individuals can expect to progress through multiple careers. और हमको सिंगल कैरियर के लिए भी तैयार नहीं होना है, मल्टीपल जैसे होता है ना स्टूडेंट, वो इस एग्जाम की भी तैयारी करता है, उस एग्जाम की भी तैयारी करता है, इसमें नहीं होता है तो उसमें, उसमें, क्योंकि आप एक सिंगल फोकस लेके नहीं चल सकते because everything is so tough, so complex, so rapidly changing.
इसलिए Authentic Learning जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो गई है पहले से भी ज़्यादा। क्यों? क्योंकि हमारा संसार बदल रहा है और ये कह रहा है कि हमको संसार के साथ आना चाहिए बदलना। एक चीज़ जैसे इसमें रह गई नोट करने की, जैसे आपको फिजिक्स ना पढ़ाएँ बल्कि ये फिजिक्स तो पढ़ाएँ, मतलब फिजिक्स में ये भी ज़रूर पढ़ाएँ कि अगर बल्ब खराब हो गया, इलेक्ट्रिसिटी, अगर आप केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो ये कोई सेल है वो क्यों नहीं काम कर रहा है, क्या प्लस है, एनोड कैथोड, जो भी आप फिजिक्स केमिस्ट्री में पढ़ते हैं। अगर आप ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं तो एक्चुअली बारिश होने में क्या कंसेप्ट है, हम्म, क्यों हो रही है, किस तरीके के का पानी है, कहाँ क्या है, एसिड रेन क्या है, एक्चुअली क्या कभी आपने एसिड रेन को एक्सपीरियंस किया, यानी कि आपका जो एक्सपीरियंस हो वो रियल वर्ल्ड से जुड़ा होना चाहिए, सिर्फ कक्षा कक्ष के अंतर्गत नहीं। तब तो जो लर्निंग होगी वो ऑथेंटिक है और उसके इतने सारे फायदे आपको बताए गए, और नहीं तो फिर वो ऐसे ही कागजी किताबी रहेगी, उसका कोई लाभ नहीं है। और चूंकि सूचना प्रदत्त संसार है, इतनी तेजी से सूचनाएं बदल रही हैं, इतना सूचना का बम्बार्डमेंट है, हाफ लाइफ ऑफ इंफॉर्मेशन इतनी जल्दी हो, छोटी सी हो गई है, तो ये विद्यार्थियों से, इंडिविजुअल से, सीखने वालों से, पढ़ाने वालों से एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो मल्टीपल कैरियर्स के थ्रू अपनी प्रोग्रेस देखेंगे। तो Authentic Learning is that, that's why Authentic Learning is so much important in this rapidly changing world. और ये जो मेरा प्रेजेंटेशन है वो मैंने मेनली लिया है किससे, एक आर्टिकल है, एक पेपर है, Authentic Learning for the twenty first century and overview, और किसने लिखा है, बाय मैरिलिन एम लोम्बार्डी, और एडिट किसने किया है, डायना जी ऑबलिंगर ने, और ये एज रिसेंट एज 2007 का लिखा हुआ है। तो ये कम नहीं सुना था मैंने, रिसेंटली सुना है, इसलिए मैंने आपके संग शेयर करना चाहा। ओके।